तो मेरे दोस्त आपको बताया ना, हर दिन की शुरुआत ना कुछ ना कुछ ऐसे अलग काम से होती है कि जो मतलब सोचा ही नहीं होता। आज के दिन की शुरुआत हो रही है मोंटी वाला लेंटर खोलने से, क्योंकि मामा के पास टाइम बड़ा कम है। एक तो भाई पराली खेत से लेके आनी है, दूसरा भाई नीचे वाले खेत में दाने शाने भी है और ये वाला काम भी खत्म करना है, क्योंकि ऊपर लगे हुए हैं ना फट्टे, इनका रोज हमें चार्जेस पड़ रहा है। तो अब ये फटाफट खोल लेते हैं, ठीक है। ये वाला है भाई अपने लेंटर का ना आखिरी वाले फट्टे हैं, लास्ट दो। और मिट्टी देखो भाई इनके ऊपर कितनी सारी है, नीचे देखो सीढ़ियों पे हर जगह मिट्टी मिट्टी हो रखी है यार। इसके ऊपर ही देखो कम से कम पाँच पाँच किलो मिट्टी है भाई, दिख रही है ना, कितना मुश्किल है यार उतारना। चलो भाई कान्हा जी का नाम लेके काम खत्म हुआ, जाओ कान्हा जी की। तो एंड भाई त्रिपाल भी हमने साथ में निकाल दिया। अभी देखो सफाई देखो यार, त्रिपाल लगाने के बाद ऐसा लग रहा है प्लस्तर करा हुआ है ना। और जितनी भी गंदगी है ना सारी त्रिपाल के साथ नीचे आ जाएगी। खींचो वहां थोड़ा जोर लगा के, ले भाई। तो हेलो इंडिया, सुप्रभात की हाल चाल, कैसे हो आप सब? हम सब बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। भाई आपको पता है ना अभी सर्दी आने वाली है, तो सर्दियों की ना तैयारी चल रही है। कल जैसे मेरी नानी अचार डाल रही थी, अभी देखो भाई पता नहीं क्या जोश आ चुका है नानी में। मतलब सर्दी की तैयारी, सब्जी जो सर्दी के लिए सब्जी लगानी है, सारा काम रेडी हो चुका है। रेडी नहीं हुआ, रेडी हो रहा है, मतलब क्यारी शारियाँ रेडी हो रही है। उधर भाई क्यारी नानी ने प्याज लगाने के लिए सारी रेडी कर दी है। और यहाँ पे नानी पता नहीं क्या लगाने वाली है। नानी इधर क्या लाना है?
गंढे, प्याज।
हैं? <laughs> वाह यार, मतलब यार मैं मतलब क्या बताऊं भाई, नानी भी ना कैमरा फेस करना सीख चुकी है। पहले उसने बोला गंडे, फिर उसने सोचा कि गंडे आपको पता नहीं चलेगा, प्याज बोला भाई उसने हिंदी में। क्या टाइम आ चुका है यार, मतलब सारे ब्लॉगर बन चुके हैं करके, कुछ ऐसा ही है ना। ये पहाड़ी थोड़ी ना नानी।
ये पहाड़ी एरिया है, ये पहाड़ी गंढे।
<laughs> नानी बोल रही है मैं पहाड़ी वाले एरिया से हूँ, ये पहाड़ी वाले गंडे हैं। एंड भाई सुबह ना कम से कम भाई पूरा दो घंटे लगा के हमने पूरा काम खत्म करा है कान्हा जी का नाम लेके। पिछले कल भी कर सकते थे, पर पिछले कल ना शनिवार था, तो हमने सोचा शनिवार ना काम खत्म नहीं करना है, तो इसलिए आज सारा फिनिश कर दिया। अब कोई टेंशन नहीं है। अभी दो काम बचे हुए हैं, पराली घर लेके आना है, प्लस वो अपने नीचे वाले दाने आना है वो खेत में। उसके बाद भाई टोटली टोटली ख़त्म नहीं होगा, उसके बाद गेहूँ लगानी है, मतलब काम कभी ख़त्म नहीं होगा। तो ठीक है मेरे दोस्त, आज का दिन शुरू करते हैं लेके कान्हा जी का नाम। जय हो कान्हा जी की। और मेरे दोस्त कमेंट करके बताना कि आपकी नानी 80 साल होने के बाद काम करती है मेरी नानी के बराबर या नहीं करती है। मुझे पता आप गांव से भी देख रहे होंगे, शहरों से भी देख रहे होंगे, पर कमेंट करके बताना कि क्या आपकी नानी 80 साल होने के बाद इतना काम करती है। <laughs> भाई ये वाले हिस्से ना डिवाइड हो रखे हैं, इधर सब्जी नानी लगाएगी सारे एरियाज में और उधर सब्जी मामा लगाएगा। देखो मामा भी उधर सब्जी लगा रहे हैं, इधर नानी सब्जी लगा रही है। मतलब और इधर चेकआउट करते हैं, क्योंकि मामा जी भी यहाँ से, यहाँ पे ना सुबह से लगे हुए हैं सब्जी में। क्या बचा मामा इधर? ओले पनीरी लगा भी दी प्याज के लिए ना।
प्याज रेडी है भाई, बाकी वाली सब्ज़ी वो लगाई थी ना, जिस दिन लगाई थी ना, ऐसे मरी हुई थी। देखो सारी अभी खड़ी हो चुकी है मतलब कोई टेंशन नहीं है। अभी दस दिन और रुको भाई, सब्ज़ी खा के आपको दिखा देंगे। और उधर भाई साग की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है, अपना धनिया शनिया सारा रेडी हो चुका है भाई। सही है यार। मतलब दो दो लोग हैं भाई सब्ज़ी लगाने वाले, इस टाइम इस बार ना सब्ज़ी की कमी नहीं होगी।
बढ़िया वाला लगाया बीज दस ग्राम बीज है एक सौ नब्बे रुपये का।
अच्छा एक सौ नब्बे वाला है मतलब प्याज बढ़िया भाई। पर मामा वाइट वाले, सफ़ेद वाले प्याज सही रहते हैं ज़्यादा।
ठीक है सफेद भी लाने हैं।
सफ़ेद। अच्छा लाने हैं।
हाँ ये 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 थोड़े ये, ये लेट खाने।
ओके मतलब लेट लेट अच्छा सही है सही है।
ये तड़के के लिए तड़के के लिए ठीक रहता है।
तो मेरा दोस्त भाई आपका निकल चुका है बाइक लेके, क्योंकि मामा जी का ना कॉल आया था कि भाई जल्दी आ जा, क्योंकि ट्रैक्टर ना अपने दान के ऊपर ना फिरने वाला है मतलब घूमने वाला है तो जल्दी आ जा। तो मेरे को वीडियो बनाने का टाइम ही नहीं मिला और मैं बाइक लेकर भाई निकला अभी, और अभी बना रहा हूँ, बस अभी पहुँचने वाला हूँ। एक किलोमीटर बचा होगा, एक डेढ़ किलोमीटर, फिर मैं आपको दिखाता हूँ भाई ट्रैक्टर कैसे चलता है दान के ऊपर। तो लो मेरे दोस्त चेकआउट करो भाई, पहुँच गया मैं अपने खेत में। और मैं ना इतना दौड़ा दौड़ा आया, मैंने सोचा भाई तीन चार दिन से बोला, अगर ट्रैक्टर वो घुमा के चले गए होंगे तो मैं आपको क्या दिखाऊँगा। बट फाइनली मैं बिल्कुल सही टाइम पे पहुँचा हूँ। वो चेकआउट करो, जैसे मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ ना, ट्रैक्टर ही ख़राब हो गया। मतलब आगे वाला टायर है ना, उसके बीच ना कुछ लोहा फंस गया, ट्रैक्टर की कुछ वायर होगी, वो फंस चुकी है। वो मैं आपको दिखाता हूँ। फ़िलहाल भाई मेरे पीछे चेकआउट करो, मोटर चल रही है यार। और खेत में मोटर देखने का ना अलग ही मज़ा होता है। पंजाब वाली साइड तो नॉर्मल होती है और हमारे यहाँ पे ना बड़ी रेयर होती है, इसलिए कुछ अलग ही मज़ा आता है इसे देखने का। और मुझे अभी प्यास भी लगी है, पहले मामा को पूछ लेता हूँ कि इसका पानी हम पी सकते हैं नहीं पी सकते। पर ये आहिस्ता आहिस्ता क्यों चला रहा है ना? मेरा दोस्त, जो मज़ा मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ना, वो मज़ा मुझे खुद ही नहीं आ रहा है, क्योंकि ये ट्रैक्टर वाला भैया है ना, पता नहीं कहाँ से है, मुझे पता नहीं है, पर ये ना बड़ा धीमा धीमा ट्रैक्टर चला रहा है। और जो हमारी ऊपर वाले खेत है ना, वहाँ पे देखना भाई, गाँव वाले ट्रैक्टर ऐसे उड़ाते हैं भाई, ऐसा लगता है कि ट्रैक्टर ना उल्टा हो जाएगा, पर भगवान ना करे ऐसा हो, पर ये तो बिल्कुल धीमा धीमा सा चलाया जा रहा है यार, पूरा मूड खराब हो गया यार। तो ठीक है भाई, अभी ये चलाने दो इसे मैं ऐसे, मैं वहाँ पे ना पानी पी के आता हूँ, क्योंकि मामा जी को मैंने पूछा, मामा बोल रहा है वो पानी ना ज़मीन के नीचे से आ रहा है एंड वो पी भी सकते हैं। यहाँ पे पानी ना बीस फीट नीचे है, ज़्यादा नीचे भी नहीं है।
तो मेरे दोस्त, इस वाली मोटर का पानी क्या ठंडा है यार। जिन्होंने अपने खेत में मोटर लगाई होगी ना, भाई उनको पता होगा, ठंडा पानी आता है गर्मियों में, सर्दियों में थोड़ा गर्म रहता है। और क्या मीठा पानी है, मज़ा आ गया पानी पीने में। और भाई साहब, मैंने आपको बताया था ना कि हमने ना जे वाली जगह ना ठेके पे देनी है, और हमने अभी इस वाले बंदे को, जो पास वाला बंदा है ना, इसको ठेके पे दे दिया मतलब छः महीने के लिए। और जैसे इन्होंने मोटर चलाई है ना अभी घास उगाने के लिए, सेम कल ना हम अपनी मोटर चलाने वाले हैं। फ़िलहाल अभी मैं टेस्टिंग करके जाऊंगा। लास्ट टाइम मैंने टेस्टिंग करी थी, शायद लाइट कम थी। फ़िलहाल अभी ये वाली मोटर चल रही है तो इसका मतलब है कि हमारी वाली मोटर भी चल सकती है, तो वो बाद में चलाते हैं। फ़िलहाल पहले उधर चलते हैं भाई, उसे बोलता हूँ थोड़ा तेज़ चला, नहीं तो दान पराली के साथ ना दाने चिपके रह जाते हैं। भाई साहब, मैं ना आपको हमेशा बताता रहता हूँ कि यहाँ पे पचास साठ हज़ार के दाने हैं, पर इतने नहीं है। मतलब ऐसे बोल सकता हूँ कि इस वाले खेत से ना हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। जितने के यहाँ पे दाने निकलते हैं ना धान के, मान के चलो इस बार ना घास यहाँ पे ज़्यादा है तो तीस पैंतीस हज़ार के निकलेंगे। और आप बिलीव नहीं करोगे, पूरा हमारा यहाँ पे ना कम से कम बीस पच्चीस हज़ार रुपया खर्च हो चुका है। मतलब दस हज़ार रुपया जिन्होंने लगाई है ना यहाँ पे और जिन्होंने काटी है, दस हज़ार रुपया तो उनका हो गया। फिर जिन्होंने ट्रैक्टर चलाया होगा, फिर यहाँ पे फर्टिलाइज़र डाले गए होंगे। और मामा यहाँ पे मतलब कम से कम छः महीने में दस बीस बार मामा भी आए होंगे। मतलब मान के चलो कि लास्ट में ना दस हज़ार रुपया बचेगा सारा का सारा, और बाद में उसी की गेहूँ लगा देंगे। मतलब कोई पैसा नहीं बचता है भाई किसान को, लगता तो है बड़ी बड़ी रकमें, बचता पता कब है, जब कम से कम अपने पास ना कम से कम पंद्रह बीस किले जगह होना फिर बचता है। और हमारे पास ओनली तीन साढ़े तीन किला जगह है। मतलब सारे पूछ रहे थे कनाल की, उन्हें समझ नहीं आ रही। साढ़े तीन हेक्टर है हमारे पास जगह, साढ़े तीन हेक्टर, हेक्टर ही है ना, हेक्टर ही बोलते हैं ना। ठीक है भाई, अभी इस बार ना दाने बड़े कम होने वाले हैं धान के, क्योंकि यहाँ हर जगह घास है ना। मुझे लग रहा है मामा की मेहनत ना इस बार बेकार चली जाएगी, पर अब भी फ़ायदा होगा। अभी हमने ठेके पे दे दिया ना इनको, मतलब पच्चीस बीस पच्चीस हज़ार में दी होगी छः महीने के लिए। वो घास उगाएं कुछ भी उगाएं, छः महीने के लिए उनकी है। बस ये साइड पे ना लाइनें नहीं तोड़नी चाहिए, इसे हम बोलते हैं आड़ी, आड़ी नहीं टूटनी चाहिए। बाकी भाई जो मर्जी उगाए यहाँ पे उनका है। और मुझे बताया दोस्तों, आपको लग रहा होगा कि धान रेडी हो चुकी है। भाई अभी सौ में से ना कम से कम 45 परसेंट काम खत्म हुआ है। अभी ट्रैक्टर वाले भाई साहब घुमा के जब जाएंगे, फिर यहाँ पे बंदे आएंगे जो पराली को झाड़ेंगे, और पराली में ना धान अभी फंसे होंगे वो सारे बाहर निकाले हैं। फिर आएंगे वो पंखे वालों का नंबर, फिर वो सारे धान साफ करेंगे, फिर ये धान धान को उठा के लेके जाना है जो स्टॉक कर रहा है, फिर उनसे थोड़े बहुत पैसे मिलेंगे। भाई बहुत लंबा प्रोसीजर है, मतलब चावल बनने में बहुत लंबा प्रोसीजर होता है। और कईयों को तो पता भी नहीं होगा कि भाई चावल उगते हैं या धान उगता है। और मुझे पता है आपके पास ना थोड़ी बहुत ज़मीन होगी, और फिर आपको पता होगा भाई किसान को ना कुछ नहीं बचता, बस टैग लगा हुआ है। जो मूवी में दिखाते हैं ना किसान को, बस सेम वैसी कंडीशन है, मतलब कर्जे में डूबा रहता है बारह महीने, क्योंकि जो पैसे मिलेंगे ना, मैंने बोला ऐसे दस हज़ार रुपया बचेगा, फिर उससे गेहूँ उगानी है, उसके लिए फर्टिलाइज़र प्लस बीज चाहिए, सारे पैसे चले जाते हैं। एनीवे कोई टेंशन नहीं है, कान्हा जी की दया है हम पे।
तो भाई पहुँच चुका है भाई आपका घर और भाई मोटी वाली जैकेट मैंने पहन लिया है। अभी ना शाम होना शुरू हो चुकी है, मामा जी का कॉल आया था, अभी फिर से नीचे वाले खेत में जाना पड़ेगा, पर अंशु जाएगा, बिस्तर और खाना लेके जाना है। और भाई कल वाले ब्लॉग में आपने देखा था ना, मैंने मतलब वो आ, क्या बोलते हैं, पानी पूरी तो नहीं बोलते हैं उसे, मूरी बोलते हैं, कुछ ऐसा ही है ना, वो वाला बनाया था, बट आपने बताया नहीं कि उसमें नींबू नहीं डालना है। मतलब मैं डेयरी वाले प्रोडक्ट नहीं खा रहा हूँ कि गला सही हो जाए, गले की वजह से ना भाई बुखार भी आ रखा है, तभी मैंने जैकेट पहनी हुई है अभी। और भाई खट्टा डालने की वजह से ना मेरा पूरा का पूरा गला भी फ्रीज हो चुका है, पता नहीं चल रहा कि कब जाके ठीक होगा। और वो चेकआउट करो भाई, नानी जब मैंने ब्लॉग शुरू करा था ना सुबह साढ़े सात साढ़े आठ बजे, उस टाइम भी नानी यहाँ पे काम कर रही थी, अभी भी वहीं पे लगे हुए हैं। ठीक है, इतनी सारी जगह साफ कर दी है, पर अभी गए हैं काम करने, मुझे ऐसा लग रहा है। तो ठीक है भाई, अभी चाय शाय पी लेते हैं फिलहाल। अभी ना मैं वो ना एक रहता है जड़ी बूटी वाला पैकेट, उसे बोलते हैं बनक्शा, पानी में उबाल के ना वो वाला पीना है, शायद उससे मैं ठीक हो जाऊँ। और बहुत सारे तो नहीं, तीन चार भाई लोग कमेंट करते हैं रोज़, भाई तू घर पे क्यों रुका हुआ है। देखो यार इतने टाइम के बाद आया हूँ मैं घर पे, रुकने दो चार दिन। वैसे मैंने सोचा है कि अभी कहीं नहीं जाऊंगा, घर पे बनाऊंगा, जिनको पसंद आ रहा है वो देख लेंगे, जिनको नहीं आ रहा है उनको हम ज़बरदस्ती दिखा देंगे, सही है ना। वैसे मैं ट्वेंटी सेवन को जाने वाला हूँ नागालैंड के लिए, पंद्रह दिन की ट्रिप है भाई। हॉर्निवल आ रहा है ना नागालैंड का, वो अटेंड करने के लिए जा रहा हूँ। वापस आते हुए अर्श भाई की शादी भी अटेंड कर लेंगे, चौदह तारीख को है शायद दिसंबर की, वो भी अटेंड करके घर आ जाएंगे, फिर मैं ऐसे वीडियो बनाएंगे घर वाली, सही है ना। नहीं देखेगा कोई, कोई टेंशन नहीं है, ज़बरदस्ती दिखा देंगे, सही है ना। घर वाली ठीक है यार, मज़ा आ रहा है मुझे भी घर रुकने का। बाद में जाएंगे जब एकदम से मन करेगा ना अंकुश निकल, उस टाइम निकल जाएंगे। बस हमने सोच लिया है, कान्हा जी ने कुछ और सोचा होगा, वो देखा जाएगा। मेरे दोस्त आप सभी को ना छठ पूजा की, छठ पूजा चल रही है ना भाई, हमारे इधर पता भी नहीं है छठ पूजा होती क्या है। वैसे मुझे पता है क्योंकि मैं दो तीन बार नाम सुना है, देखी नहीं है कैसे होती है। तो सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं छठ पूजा की, सही है ना। बहुत सारे भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई छठ पूजा पे हमारे इधर आओ, फिर मैंने सर्च करा छठ पूजा क्या होती है। वैसे मैंने देखा है बहुत बड़े हिस्से में मनाई जाती है, बट हमारे इधर पता ही नहीं है भाई। इधर तो गणेश पूजा का भी नहीं पता था, जो आ, मतलब आ, जैसे मुंबई वाली साइड होती है ना, अब भी मनाना शुरू करी, जो बाहर वाले लोग आते हैं ना यहाँ पे काम करने के लिए वो मनाते हैं, फिर लोगों को पता चला। और वैसे भी इंटरनेट का ज़माना है, आजकल पता चलना शुरू हो गया है, नहीं तो किसी को पता नहीं था कि छठ पूजा भी कोई चीज़ होती है भाई। सही है, चाय पी लेता हूँ, लक्की तो वैसे भी गूंगा है। और मेरे दोस्त अभी ना टाइम हो चुका है शाम का, और आपको बताना शाम को वो शाम वाली एक्टिविटी शुरू हो जाती है जो मैं आपको रोज़ शाम को दिखाता हूँ ब्लॉग में। यार मेरे को ना बड़ी मस्त लगती है, मैं सोचता हूँ कि आपको बड़ी मस्त लगती होगी, खासकर जो शहरों में रहते हैं, मतलब जो ट्रैफिक वाले एरियाज़ में रहते हैं, यहाँ पे बहुत सारी मतलब ट्रैफिक शोर शराबा होता है, वो शांत ज़िंदगी चाहते हैं ना, तो वो शांत ज़िंदगी भाई हम जी रहे हैं, तो इसलिए मैं रोज़ आपको दिखा के ना जलाता हूँ।
यही मतलब शाम का टाइम हो चुका है। अभी इनका गोबर शोबर उठाना है, बकरियाँ वहाँ से अंदर बांधनी है, फिर इनका दूध निकालना है, फिर इन्हें अंदर बांधना है। पर सच्ची यार, जो सुकून मिलता है ना घर पे, मैं क्या बताऊँ आपको पता है ना, मैं इतना सारा घूम के अभी घर वापस आया तो मुझे पता है जो घर में सुकून है ना यार, वो कहीं नहीं है। मतलब खासकर गाँव में भाई। तभी मैं आपको रोज़ दिखाता हूँ कि थोड़ी बहुत ना आपकी भी यादें ताज़ा हो जाए बचपन वाली से। ये चेकआउट करो भाई, जो सोचते हैं ना मेरी नानी कभी मतलब दिन टाइम कभी फ्री बैठते हो गया, ऐसा कभी नहीं है भाई। पूरा दिन कोई ना कोई काम करते रहते हैं। और आजकल तो नानी पता है आपको ब्लॉगर बन चुकी है मतलब कैमरा फेस करना आदत पड़ गई है। देखो भाई अभी क्या क्या काम कर रही है नानी। <laughs> नानी रुक जा रुक जा। नानी नानी रुक जा रुक जा। अरे नहीं, उठा इसे। अरे ले खुल गई। नानी दुद्ध शुद्ध दिंदे कुछ या ऐसे खाली है? अद्धा किलो? बड़ा है पानी पाइयै किलो होई जंदा। <laughs> हाँ चाह पियो। तो भाई अभी ना अंशु जा रहा है मामा जी के लिए कंबल प्लस खाना लेके, क्योंकि आज ना वहीं पे रुकना पड़ेगा, दाने, दान भी उधर ही है, कल दान घर आएँगे तो कल भाई सही सलामत हो जाएगा, पर आज आना पड़ेगा। ठीक है, जाओ बच्चों। तो मेरे दोस्त जहाँ पे चेकआउट करो, आज भाई घर पे बन रहा है पकोड़े वाली कड़ी, एंड पकोड़े पहले बनाए फिर कड़ी में डाले जा रहे हैं। आज ना अपना इन्वर्टर भी सही हो चुका है, अब लाइट चली भी जाएगी, कोई टेंशन नहीं है। और अंदर चल रहा है भाई अभी रामायण, मतलब एक रामायण है ना पहले जो बनी हुई है और रामानंद सागर जी ने बनाई, एक जो आजकल टीवी सीरियल आता है ना वो वाली रामायण लगी हुई है। और आपको पता है ना नानी पूरा दिन काम करती है भाई, शाम को नानी को चाहिए बस उससे ना कोई मतलब धार्मिक सीरियल चाहिए बस, तो वो मैंने लगा के दे दिया है। अभी नानी मस्त है भाई, देखो टीवी देख रही है।